हेलो एवरीवन, मैं प्रियंका एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल Study 24 Official 2 में। आज की इस वीडियो में बात करेंगे एक न्यू अपडेट की। उससे भी पहले आपको बताना चाहूँगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, जिसमें हम आपको डेली बेसिस पर करंट अफेयर्स प्रोवाइड करवाते हैं। उन सभी का फ़ायदा लेना चाहते हो तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हो, और अगर हमारे चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, जिससे कि जब भी हम यहाँ पर कोई न्यू अपडेट लेकर आते हैं, कोई नोटिस लेकर आते हैं, तो उसकी इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो उन सभी का फ़ायदा आप ले सकते हो। अब हम बात करते हैं, यहाँ पर एक नोटिस आया है। नोटिस बोल सकते हैं या हम ये बोल सकते हैं कि कितने बड़े लेवल के ऊपर यहाँ पर धांधली हो रही है एग्ज़ाम में। यहाँ पर जो हमारे एग्ज़ाम होते हैं, अ, जॉब्स के लिए, इसमें ये देखने को मिल रहा है कि किसी कैंडिडेट ने किसी दूसरे कैंडिडेट की जगह यहाँ पर एग्ज़ाम दिया है। यानी कि जिसने एग्ज़ाम दिया है वो उसका वहाँ पर नाम नहीं है, लेकिन वो किसी और की जगह एग्ज़ाम दे के आया है। और इतना ही नहीं, बल्कि उस कैंडिडेट ने पहले भी किसी कैंडिडेट की जगह एग्ज़ाम दिया है। यानी कि यहाँ पर धांधली इतनी बड़ी है, हम देख सकते हैं। ये कोई बोर्ड लेवल का एग्ज़ाम भी नहीं है, क्योंकि बोर्ड लेवल के ऊपर भी अब ऐसी चीज़ें नहीं देखने को मिलती है जहाँ पर हमारे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम ये करवाए जा रहे हैं जॉब लेने के लिए। वहाँ पर ऐसा देखने को मिल रहा है कि कोई कैंडिडेट किसी ने दूसरे कैंडिडेट की जगह यहाँ पर एग्ज़ाम दिया है। उसमें उससे भी ज़्यादा चौंकाने वाली बात ये है कि जिस ये कैंडिडेट ने अभी एग्ज़ाम दिया है किसी दूसरे, अ, कैंडिडेट के नाम के ऊपर, उसने पहले भी किसी और कैंडिडेट के नाम से एग्ज़ाम दिया था। हालांकि उसको वहाँ से रिजेक्ट कर दिया गया था, उस कैंडिडेट को यहाँ से हम हटा दिया गया है, लेकिन फिर भी उसने उसके बाद दूसरा एग्ज़ाम दिया है, जो कि काफ़ी चौंकाने वाली खबर है। और ये देखने को मिल रहा है कि ऐसा कैसे हो सकता है कि एक ही कैंडिडेट दो दो कैंडिडेट की जगह यहाँ पर एग्ज़ाम दे रहा है। जैसे रिमार्क के तौर पर हम यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मेंशन भी किया है, the person who has appeared for the candidate Amit Kumar, Amit Kumar, अ, नाम का कोई कैंडिडेट है, उसकी जगह यहाँ पर उस कैंडिडेट ने यानी कि दूसरे व्यक्ति ने ऑनलाइन सीबीटी एग्ज़ाम जो कि 18/8/2019 को हुआ था, वहाँ पर वो अपेयर्ड हुआ है। और इसके साथ इसी कैंडिडेट ने यानी कि यही जो व्यक्ति है जो अमित कुमार के नाम से पेपर दे रहा है, इसने पहले नितिन कुमार के नाम से ये जो व्यक्ति है, दूसरा कैंडिडेट है जिसका ये रोल नंबर है, इसके नाम से भी पहले ये ऑलरेडी एग्ज़ाम दे चुका है। तो वही यहाँ पर बताया गया है कि who had already been debarred thus a case impersonation.
तो यहाँ पर अब ये कैंसिल तो हो चुका है एग्ज़ाम, जो इस व्यक्ति ने इन दोनों कैंडिडेट के नाम पर यहाँ पर Exam दिए हैं, कैंसिलेशन तो दे दी गई है। लेकिन सोचने की बात ये है, जो चौंकाने वाली बात है कि इतने बड़े लेवल के ऊपर कोई व्यक्ति जो है वो कैसे ऐसा कर सकता है? क्या वहाँ पर सिक्योरिटी लेवल नहीं होता है? बोलने को तो ये आता है कि हर जगह से अगर ऑनलाइन सिस्टम हमारा है, चाहे ऑफलाइन सिस्टम होता है, तो सिक्योरिटी काफ़ी हाई लेवल की देखने को मिलती है Exam में। लेकिन ये कैसा हो रहा है, वो भी उस समय जब हमें जॉब लेनी होती है, क्योंकि हर एक कैंडिडेट जो है वो इतनी ज़्यादा प्रैक्टिस करता है, इतनी तैयारी करता है, लेकिन फिर भी अगर ऐसी धांधली देखने को मिलती है तो कहीं ना कहीं जो कैंडिडेट्स हैं उनका जो हम बोल सकते हैं मनोबल जो है बच्चों का वो टूटता है। तो इस बारे में आप क्या सोचते हैं, आप भी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं आपकी क्या राय है। तो इस तरह से आज की इस वीडियो में इतना ही, जिसमें हमने देखा है कि कोई कैंडिडेट किस तरह से दो दो इसमें दे रहा है, Exam दे रहा है। तो आज के लिए इतना ही, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you so much for watching the video.